BabasahabAmbedkar पर अभद्र टिप्पणी करने वाला हुआ गिरफ्तार। बहुजन समाज पार्टी के r s praveen kumar की आई बड़ी प्रतिक्रिया। जी हाँ साथियों, मैं हूं हितेश और आप देख रहे हैं the think. बहुजन महापुरुषों का अपमान करना आजकल इस देश में ट्रेंड सा हो चुका है। खुद अपनी पॉपुलैरिटी बढ़ाने के लिए महापुरुषों के नाम का उपयोग करके इस देश में लोग जो है तथाकथित सवर्ण मानसिकता के लोग इस तरीके के बयानबाजी करते हैं, जिसके वजह से बहुजन समाज में अपनी पॉपुलैरिटी सिद्ध करने के लिए वो महापुरुषों के नाम का उपयोग करते हैं और बहुजनों के महापुरुषों का अपमान करते हैं। इस आज इसी तरीके की एक घटना जो है तेलंगाना में हुई है और तेलंगाना के राष्ट्रीय दलित सेना के संस्थापक अध्यक्ष हमारा प्रसाद ने जो बयान दिया है वो सुनकर आपके पांव के नीचे की जमीन खिसक जाएगी। उन्होंने अपने एक वीडियो के बयान में, वीडियो के द्वारा एक बयान जारी किया और उस बयान में उस व्यक्ति ने कहा है कि अगर BabasahabAmbedkar जिंदा होते तो आज मैं उन्हें खुद मार देता। आप सही सुन रहे हैं कि अगर बाबा साहब जिंदा होते तो मैं उन्हें खुद मार देता। यह विवादित बयान, यह अभद्र बयान जो है राष्ट्रीय दलित सेना के संस्थापक अध्यक्ष हमारा प्रसाद इसके द्वारा वीडियो मैसेज के द्वारा दिया गया, जिसके वजह से सोशल मीडिया पर हड़कंप मचा हुआ है। दलित समुदाय के, खासकर बहुजन समाज के जितने भी बाबा साहब को मानने वाले लोग हैं, वो लोग इस बयान से भड़क गए हैं और इसके खिलाफ बहुजन समाज पार्टी के तेलंगाना प्रदेश अध्यक्ष r s praveen kumar, जो कि खुद पूर्व आईपीएस अधिकारी रह चुके हैं, इन्होंने इसके खिलाफ में जो है FIR दर्ज की है और फिलहाल आरोपी जो है पुलिस के गिरफ्त में है। आर, r s praveen kumar के FIR करने के बाद में पुलिस के द्वारा धारा एक सौ तिरपन बी के तहत उसके खिलाफ जो है धारा लगवाई गई है और पाँच सौ दो बी तीन के खिलाफ उसके खिलाफ जो है तमाम जो ये धारा है उसके खिलाफ लगवाई गई है। लेकिन समझ में आना चाहिए कि जो खुद राष्ट्रीय दलित सेना का प्रतिनिधित्व कर रहा है, जो खुद एक संस्थापक अध्यक्ष खुद को कह रहा है, जो खुद दलित समुदाय से बिलोंग कर रहा है, उस व्यक्ति के द्वारा अगर इस तरीके का बयान अगर लोगों के सामने आता है तो ये कहीं ना कहीं सोचने वाली बात है। देश में तमाम शोषित, पीड़ित, वंचित वर्गों के मसीहा डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर, BabasahabAmbedkar, जिन्होंने इस देश में तमाम बहुजनों को हक अधिकार दिलाने के लिए इस देश में उन तमाम मनुवादी व्यवस्था के खिलाफ जो लड़ाई लड़ी, जो संविधान दिया, जिसके खिलाफ आज दलितों में जो नवचेतना जागृत हुई है, आदिवासी समुदाय के लोग आज आगे आकर के बोल रहे हैं। बहुजन समाज का सबसे बड़ा वर्ग शूद्र वर्ग आज खुद सरकार के विभिन्न संस्थाओं में नौकरी करके करके संविधान के माध्यम से इस देश में अच्छा जीवन जी रहा है। उन्हीं बाबा साहब के खिलाफ आज एक व्यक्ति जब ऐसा बयान देता है तो यह सोच में पड़ जाने वाली बात है। कहीं ये मनुवादियों की कहीं चाल तो नहीं, कहीं ये ब्राह्मणवादियों की द्वारा कोई छोड़ा गया दलाल तो नहीं, जो खुद दलितों का नाम आगे बदनाम करके जहां पर बाबा साहब को अभद्र टिप्पणी दे रहा है। इस टिप्पणी में उसने यह भी कहा है कि BabasahabAmbedkar में BabasahabAmbedkar ने जो रिडल्स इन हिंदुइज्म लिखा, इस हिंदुइज्म में बाबा साहब ने हिंदू धर्म के कुरीतियों के ऊपर जो टिप्पणियां की, उस टिप्पणियों के साथ ही बाबा साहब ने जो है हिंदुओं की भावनाओं का अपमान किया है। इस तरीके का विवादित बयान जो है उसके द्वारा जारी किया गया और साथ ही बाबा साहब के ऊपर उसने हिंदुओं की भावना आहत करने का बहुत बड़ा बयान उसने खुद वीडियो मैसेज के द्वारा दिया है। जब जब भी इस देश में बहुजन महापुरुषों का अपमान होता है, तब तब भी बहुजन समाज पार्टी के तमाम पदाधिकारी और कार्यकर्ता रास्ते पर उतरकर आंदोलन करते हैं और उस खिलाफ में उस आरोपी आरोपियों को जेल में डालने का काम करते हैं। और उसी तरीके का एक्शन खुद r s praveen kumar, जो कि बहुजन समाज पार्टी के तेलंगाना के प्रदेश अध्यक्ष है, जो खुद पूर्व आईपीएस अधिकारी रह चुके हैं, उन्होंने उसके खिलाफ में FIR दर्ज की है और उस आरोपी को पुलिस हिरा, हिरासत में लेने को मजबूर कर दिया है। अब सवाल ये उठता है कि सरकार इसके खिलाफ क्या एक्शन लेती है, क्योंकि तमाम इस देश में बाबा साहब फुले शाहू शिवाजी महाराज को मानने वाले जितने भी लोग हैं, जब भी इस देश में बहुजनों का बहुजनों के महापुरुषों का अपमान होता है, तब तब उनके खिलाफ में आंदोलन करने का काम, उनके खिलाफ में रास्ते पर उतर करके लड़ाई लड़ने का काम इस देश के तमाम अंबेडकरवादी समुदाय के लोग करते हैं। वो तब तक के लड़ाई लड़ते हैं जब तक के उन आरोपियों को पुलिस सज़ा नहीं दि, दिला देती या फिर पुलिस उनको जेल में नहीं डालती, तो तब तक के यह आंदोलन जो है चलते रहता है। लेकिन BabasahabAmbedkar के ऊपर टिप्पणी करना आज इस देश में ट्रेंड सा हो चुका है। महापुरुषों के नाम का उपयोग करके अपने निजी स्वार्थ साधने का जो काम इस देश के तमाम बहुजन समाज के खिलाफ जो लोग बात करते हैं वो लोग कर रहे हैं, मनुवादी विचारधारा में विश्वास रखने वाले लोग करते हैं। अब आने वाले समय में देखना है कि इन तमाम जो महापुरुषों के ऊपर जो टिप्पणियां कर रहे हैं इनके खिलाफ में सरकार क्या कार्रवाई करती है। और मैं सरकार से यह दरखास्त करना चाहूँगा the think के माध्यम से कि जो भी बहुजन महापुरुषों के ऊपर ऐसी टिप्पणियाँ करता है उनके खिलाफ में एक बड़ा कानून बनाया जाए और उस कानून के तहत उनको कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाने का काम जो है सरकार इस बात को संज्ञान में लेते हुए करे, क्योंकि आजकल बहुजनों के महापुरुषों का अपमान करने का काम खुद सरकार में रहने वाले लोग करते हैं। आए दिन आरक्षण के खिलाफ में ये लोग बात करते हैं, जिसके वजह से बहुजनों के महापुरुषों को गाली देने का काम, बहुजनों के महापुरुषों को अपमानित करने का काम, आरक्षण को कोसने का काम खुद मनुवादी विचारधारा और संगठना के द्वारा द्वारा किया जा रहा है, जहां पर खुद बहुजन समाज के लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाने का काम इनके द्वारा किया गया है। आए दिन ये ट्रेंड सा हो चुका है और ये तमाम खबरें जो है सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होती है, जिसकी वजह से बहुजन समाज में जितने भी संत गुरु महापुरुष है उनका जब भी अपमान होता है तो सोशल मीडिया पे एक वायरल होने के बाद में एक आग सी लग जाती है और यहाँ से जो है इस देश की कानून व्यवस्था बिगड़ने का भी सवाल उठता है, क्योंकि जब जब इस देश में बहुजन समाज के लोग आंदोलन करते हैं तो आंदोलन कहीं ना कहीं राष्ट्रीय लेवल का आंदोलन बन जाता है और राष्ट्रीय स्तर के आंदोलन को लेकर के पुलिस प्रशासन पूरी व्यवस्था नहीं कर पाती है और ऐसे आंदोलन को पूरी तरीके से सुरक्षा नहीं देने का काम करती। तो ये एक राष्ट्रीय प्रश्न जो है सुरक्षा का सरकार के सामने खड़ा होता है। बाबा साहब के ऊपर जिस तरीके से लोग उनकी मूर्तियां तोड़ते हैं, जिस तरीके से उनके मूर्तियों के ऊपर कीचड़ फेंकने का काम करते हैं, बाबा साहब के तमाम किताबों के ऊपर आज ये लोग बोल रहे हैं। ये तमाम वही मनुवादी विचारधारा के लोग हैं जो नहीं चाहते कि इस देश में अंबेडकरवाद फले और फूले, इस देश में नहीं चाहते कि स्वतंत्रता, भाईचारा और इस देश की अखंडता बनी रहे, इस देश में संविधान लागू रहे। तो ये तमाम विचारधारा के वो लोग हैं जो नहीं चाहते कि इस देश में संविधान का राज है। ये हमेशा सही मनुस्मृति की बात करते हैं, ये हमेशा सही महात्मा फूले को गाली देने वाले लोग हैं, ये हमेशा से ही आरक्षण के खिलाफ में बात करने वाले लोग हैं, ये हमेशा से ही बाबा साहब की विचारधारा को लेकर के विरोध में बात करते हैं। साथ में उस व्यक्ति ने, हमारा प्रसाद ने यह भी कहा है कि जिस तरीके से गांधी को गोडसे ने गोली मार दिया था, उस तरीके से बाबा साहब जिंदा होते तो मैं उन्हें गोली से मार देता। इस तमाम बयान के ऊपर साथियों आपकी प्रतिक्रिया क्या है, आप क्या सोचते हैं? कमेंट करके कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर बताएं। बने रहे the think के साथ में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।